हमारे साथ अपना दल की राश्ची अध्यक्ष भारत सरकार में केंद्री मंत्री और NDA की मजबूत सहयोगी अनुप्रिया पटेल साथ में हैं कई बाती अंसे करेंगे 2024 के चुनाओ के मैदान में तमाम राज़ितिक पार्टियां कूच चुकी हैं पर्टिकल बाते करें इसके पहले एक नई बात आजकल भारत सरकार मोहरी है सांस्कृतिक विरासत की ऐसा क्या काम हुआ है सांस्कृतिक विरासत को लेकर कि आजकल आप लोग बहुत चर्चा कर रहे हैं क्या कुछ विशेस काम किया है भारत सरकार ने आपके मंत्राले ने दू कास भी विरासत भी तेश को विकास के मार्क पर आगे लेकर जाना है साथ ही साथamosh उसका संडेक्षन उसका पुनर्जीवन भी करना है और इस त्रिष्टी से भारत की सरकार ने कई एहमकारे कि उसका मैं एक उधारन देना चाहती हूँ आपको भारत की आजादी में जनजाती समुदाए ने बढ़ चड़ कर कुर्बानिया दी लेकिन आजादी के इतने वर्षों ने जनजाती समुदाए ने जो देश की आजादी के लिए किया उसका गुडगान कभी नहीं हुआ हमारी सरकार में म हमें उजागर करने की आवशक्ता है भगवान बिर्सा मुंदा जी के जन्मस्थली उली हातू जाने वाले तेश के पहले प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी है उनकी स्मृती में उनकी यादों में एक म्यूजियम हमारी सरकार ने बनाया और इतना ही नहीं जनजाती इस समुदाए में देश के कोने-कोने में बसे हुए तमाम आदिवासी समाज की लोग जिनोंने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की यह रहोती दी ऐसे दस संघ्रहाले बनाने का निढ्ने हमारी सरकार ने किया तो हमारी संस्कृत को आगे बढ़ाने की उसे संज तेस Toon बाता है कि उत्तरप्रदेस में जब था आंगजा जाता है ऑं म derecho हम चैसी में आप उसको समझ सकते हैं कि दैना आपके नयापार Marian होंनी लकाता हुझ में दोस्तै तेस का म factions देक्त μासुत यह एट Water बूम्हार oh चुनाओं में भी बहुत मजबूत इस्तिती में तो ऐसी इस्तिती में आप अपने आप कहां खड़ा पा रही है तेकि हमारा एंडिये का गठी बंदन एक परिवार के रूप में है उसमें भारती जनता पार्टी के एक बड़े भाई के रूप में अपनी भूमिका है अपना पुराने सही योगी के रूप में अपनी भूमिका है हमारे दो अन्न सही योगी पार्टी है चाहे डॉक्टर संजे निशाज जी की पार्टी हो या मंयम Inpurकास ज्राजजबर जी की पार्टी हो पारीवार है जो परिवार एक जूट होता है उसकी ताकत भी बड़ी होती है हम तीनों छोटी पार्टिया है हमारा अपना प्रभाव शेत्र है हमारा अपना मतदाता है अपने समर्थक हैं, भारती जनता पार्टी का भी अपना एक व्यापक प्रभाव है और मुझे लगता है कि हम जब एक साथ आए हैं तो एक बहुत बड़ी ताकत बनी है और उत्तर प्रिदेश की जनता इसे पसंद भी कर रही है और इसलिए आप देखिए कि हमारे दो सायोगी तो खेर अब जुड रहे है लेकिन अपना दल और भारती जनता पार्टी का गटपंदन पुराना है और हम चार चुनाओ दो विधान सभा, दो लोग सभा एक साथ मिलके लड़ चुके है जनता ने, मतदाता ने पसंद भी किया और बार-बार अपने विश्वास का बटन भी दबाया अचानर प्रिया जी, कहा जाता है, देखे मोदी की गारेंटी की बात चल रही है तीन राज्यों में चुना हुए, आप लोगों ने अच्छा जीता बीजेपी ने लेकिन जब आप उत्तरप्रदेश के पुरवांचल की बात करती है, जहां से आब आती है हर बार आपको वहाँ पे डिंट लगता है, जब लोग सबाचना हो, दोजाब 22 का विदान सबाचना हो सीटें आप ही कम हो रही है, तो आप वहाँ से आती है, तो क्या मोदी मैजिक, मोदी गारेंटी या आप लोगों का प्रभाव उस इलाके में वैसा नहीं चल पा रहा है, जिससे इस तरह के नतीज़, ऐसा कहा कमी रह जा रही है, कि आप पुरवांचल में आप लोगों को शिकस्त मिल रही है, और उसको पूरा करने के लिए क्या कदम उठ देखिए कहीं कोई कमी नहीं है, आप ओवरॉल चुनाव का रेजल्ट देखिए, लगातार दो लोगसभा इलेक्शन, दो विधानसभा इलेक्शन, आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी की सरकार को सबसे जादा मजबूती अगर किसी राजे से मिल रही है, तो उत्तर प पूरवी हिस्सा नहीं, अपितु पूरे देश के पूरवी हिस्से में हमारी सरकार का ध्यान केंद्रित है, कि ये विकास की दृष्टी से पिछड़ा हुआ है, इसमें हमें जादा काम करने की आवशक्ता है, तो हमारा जो भी ये हिस्सा है, चाहे पूरे उत्तर प्रधेश कि मैं तो बात करूँ समगरे दृष्टी से, हमारे राज जी की सरकार में, और हमारे केंद्र की सरकार में, मोदी जी की सरकार की योजनाओं में, और योगी जी की सरकार की योजनाओं का लाब जब पहुच रहा है, तो लोगों में विश्वास बढ़ा है, और दो हजार आपको सीटे भी जावा चाहिए इस बार जितनी जितने जिस तरीके से आप मजबूत हो रही है देखिए कि बारद्शकार मंत्री है और अच्छा परफॉर्मस है परफॉर्मस भहुत बड़ी चीज निकल के आ रही है जो डिलीवरी करेगा जो परफॉर्मस करेगा आप कर प्रदानमंत्री जी की लोकप्रिता पुरे देश में है और हमारा ये संकल्प है कि देश में तीसरी बार फिर मोधी जी के नेत्रत में सरकार बने उसमें अपना दल भी अपना योगदान निरंतर दे रहा है और जहां तक पार्टी के विस्तार की बात है सीटों की संख्या की बात है हमारा पहला एजेंडा ये है कि NDA गटबंदन जहां से भी लड़े हमारा प्रत्याशी जीत कर आए चाहे वो अपना दल का प्रत्याशी हो, चाहे वो भाजपा का हो, चाहे वो हमारे राजबर जी की पाठी का हो, या संजन इशाद जी की पाठी का हो जो भी प्रत्याशी हमारा NDA गट बंदन चारों ज़ंडे साथ लेके चल रहा है वो जीत कर आना चाहिए हम NDA के मजबूती के लिए और समगर उन्नती के लिए संकल्पित है दूसरी बात सीटों की संख्या को लेकर फिलहल कोई चर्चा भी हुई नहीं है सही समय आने पर इसकी चर्चा भी हो जाएगी और चुनाव में बहतर परिणाम हो इसके लिए अपना दल निरंतर अपनी संगटनात्म गतिविधियों को आगे बढ़ा रहा है प्रतेक मंडल में हमारी बड़ी बड़ी जनसभाएं हो रही है और आम जन्मानस का एक भड़ताव विश्वास और उत्सहा अपना दल के प्रती निरंतर नजर आ रहा है अच्छा अनुर्प्रिया जी एक मुद्दा चल रहा है जाती जन्गटना का कहा जाता है कि मतलब भाश्पा से इतर आप खड़ी हैं और आप कहती है कि सपोर्ट में खुल के कर रही है कई बार आपके बयान भी कि जाती जन्गटना होना चाहिए बीजेपी इसका विरोत तो नहीं करती लेकिन सायद समर्थे भी नहीं कर रही है आरेसेस के एक कोई प्रांत के कोई पदादिकारी है महराष्टा विदर्व में कल उनका बयान में सुन जाता कि इससे समाज में बिखराओ होगा वेमनस से पैदेगा होगा इस तरह की बात लोने के तो जाती जन्गटना पर आपका रुख क्या है क्यों जरूरी है अपना दल का पक्ष में स्पष्ट रूप से हर मंच पे कह चुकी हूँ हम जातिय जन्गटना के पक्षदर हैं देश में का सेंस होनी चाहिए देश की समाजिक संरचना का आधार हमारी जाती विवस्ता है विभिन जातियों के लोग मिलकर इस देश में रहते आए हैं पुरे भायचारे के भाव से रहते आए हैं और सबकी क्या संख्या है ये स्पष्ट रूप से प्रामारी काकड़े देश को जानने का अधिकार है और उसके बाद हमारे विकास की मुख्यधारा में कौन से ऐसे हमारे समाज की जातियां हैं कौन से ऐसे वर्ग है जो पीछे चूट गए हैं सरकारी योजनाओं को उनके अनुरूप हमें ढालने की भी आवशक्ता है मैं तो स्पष्ट रूप से इस बात को कह रही हूँ जैसे हमारी अलग अलग भाशाएं है फिर भी हमारे उन भाशाओं के बीच में देश की एकता है हमारा अलग अलग खान पान रहन सहन परमपराएं संस्कृती तीच त्योहार इतनी विविदताओं के बीच एकता है तो अलग अलग जातियों के बीच में भी एकता है और इस पान रहन सेहन तीज त्योहार के रहते एक रह सकता है तो अलग-अलग देश हमेशा एक रहा है एक है एक रहेगा और हमें उन डबी-कुचली दातियों ग thrijonा कर मैं दूसरी सवाल यह उपूछा नटीश वुएट करना चाहते हैं, पुरवान्चल है क्या असर डालेंगे सेंद मारेंगे, खुछ अवन हाटआप नोहें को हो रही smell लोगतंत्र है, कोई भी पार्टी, कोई भी नेता, कोई भी राजनेतिक व्यक्ति कहीं भी अपने पार्टी के विस्तार के लिए, अपनी विचारों की अभिव्यक्ति के लिए अपने पार्टी के कारिकरम के लिए, चुनाओ लड़ने के लिए स्वतंत्र है पूरे देश में अपना दल भी चाहे तो हम महराष्टर भी जा सकते हैं बिहार भी जा सकते हैं ये स्वतंत्रता हर पार्टी को है हर नेता को है हर राजनेतिक कार्यकरता को है लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर मैं इतना ही कहूंगी कि पहले भी उनकी पार्टी ने चुनाव लड़े हैं परिणाम क्या है आपको पता है तो मैं तो इतना ही कहूंगी कि जो भी पार्टी यहां आना चाहती है ये देश किसी को कही भी जाने से रोकता नहीं है सब का स्वागत है उत्तर प्रदेश की जनता को और मतदाता को पता है EVM का बटन कहां दबना है जिस तरीके से अपना दल का पफामेंस हो रहा है आपका हो रहा है जरूर आपको अखलेश यादो ने भी अप्रोश किया होगा नितियश कुमार ने भी अप्रोश किया होगा है कि हमाई तरफ आजाओ हमें मदद कर दो कुछ ऐसा हुआ है क्या देखिए ऐसा है डिमांड तो है आपकी बहुत के एंडिये के घटक हैं एंडिये के साथ हैं अगर नितियश कुमार बनारस में आते हैं पुरवांचर मुद को तकलीफ कुछ नौती कोई डर लगता है मैंने तो पहले के दिया कि हमें किसी से कोई भै नहीं है इस देश में सब को स्वतंत्रता है 28 पार्टी एक साथ आएगी तो डेंट तो मारेगी कुछ सब का स्वागत है सब आईए सब का स्वागत है और सब को अपनी पार्टी अपने गटपंदन का विस्तार करने का अधिकार है एंडिये भी तो पूरे देश में लड़ रहा है कहीं हम सही होगी है कहीं कोई और सही होगी है देखिए हमें अपने काम पे भरोसा है हमें अपनी नीतियों योजनाओं कारेक्रमों पर भरोसा है जनता के बीच में जिस तरीके से हम जमीन पर ब आफ लेते हैं, तो लोगों की अंदर एक विश्वास का भाव है। उन्हें लगता है एक उमीद की किरेण नजर आती है कि इतना कुछ हमें मिला है, आगे भी बहुत कुछ मिल सकता है, हमारा जीवन बदल सकता है और जनता का विश्वास ही हमारी ताकत है, वही हमारी शक्ती ह और उसके आधार पर ही मैं कह रही हूँ सब का स्वागत है सब आए एक आखरी सवाल, संजीदा सवाल है आप भारसकार में बंतरी है खुद बहुत पढ़ी लिखी है पुर्वांचल से आती है मैं भी पुर्वांचल से आता हूँ रोजगार एक ऐसी बड़ी समस्या है तो उसको एड्रस कैसे किया है आपकी पार्टी ने, बीजेपी ने देखिए कानून व्योसा यूत्तर प्रदेश में बहुत बड़ी समस्या थी वो एड्रस हो चुकी है कैसे रोजगार मिले, कैसे काम मिले ऐसा कौन सा ऐसा काम आप लोगों ने ऐसा बढ़िया किया है जिसको लेकर कि आप दुबारा पबलिक के बीच में जाएंगी अब नहीं भी जाएंगे पबलिक उसको अप्रिशियेट करें कुछ ऐसे काम है मजबूत तिकि मैं सबसे पहले जब रोजगार का सवाल आपने उठाया है तो मैं आपको कहूंगी कि हमारी सरकार एक ऐसी सरकार है जिसने अब यहां फिर गारंटी वाली बात आ गई हमारी सरकार ने गारंटी दी एक साल के अंदर मिशन मोड पर हम रोजगार की नियुक्तियां देंगे रोजगार मेलों का आयोजन हुआ और हमने 10 लाख सरकारी नौकरी इस वर्ष डिसेंबर चल रहा है यह डिसेंबर 2023 तक हमने कहा कि हम 10 लाख सरकारी नौकरीों के नियुक्ति पत्र सौप देंगे और हमने सौप दिये हम लगभग अपने लक्ष के करीब पहुँच है यह इतना बड़ा वादा नहीं बहुत सारी यह नियुक्ति पत्र एक एक रोजगार मेला में मैं सौइन जाती हूँ साथ हजार सत्तर हजार लोगों को एक एक साथ पूरे देश में नियुक्ति पत्र दी जाते हैं कितने बच्चे तो मेरे पुरवांचल के होते हैं कोई कहता मैं अलाबाद का हूँ कोई कहता बनारस का हूँ कोई कहता देवरिया का हूँ कोई कहता मिर्जापूर का हूँ मिन जाते हैं मुंबई तक मुझे लोग मिले हैं जिनको नियूकती पत्र मिल रहे हैं तो सरकारी मंतरालेओं में, सरकारी विभागों में जो इकनी पैंडेंसी थी, उसको ख्लियर करने का हमारी सरकार ने एक संकल्प लिया, 10 लाख सरकारी नौकरिया एक साल के अंदर इतना बड़ा कमिट् हमारी सरकार ने पूरा करके दिखा रहा है बहुत बहुत धन्यवाद तो अनुर्पया पटेल अपना दल की राष्टी अधक्ष जो एक मजबूत सहयोगी दल है इनका कहना है कि परफॉर्मस और डिलिवरी के दम पर तीसरी बार फिर से बोधी सरकार बनेगी और चाहे इंडिया गटबंदन हो या दूसरी पक्षी दल्म जो भी हो आएं उनका स्वागत है उत्रप्रदेश में आएं बनारस में आएं लेकिन किसी की दाल गलने वाली नहीं है कामरा में नजय के साथ प्रशान्देव तूस्ट्टिफो